हेलो फ्रेंड वेल्कम बेक तो माई यूट्यूब चैनल बीडी फैशन होम आर्ट में आपका स्वागत है आज देखिए हम आपको मंदर बनाना बताएंगे आइस्क्रीम इस्टिक से जिसके लिए हमने यह आइस्क्रीम इस्टिक लिए हैं और सबसे पहले हमें देखिए आइ है और एक आइस्क्रीम इस्टिक को इस तरीके से जाइड कर लेना है यह आप फैबी कॉल से भी बना सकते हो लेकिन उसे सुखने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए इसमें देखिए एक बार ऐसे लगाने होती है एक बार ऐसे इस तरीके से लगाएंगे हम और इस तरसे इसे हलका सा उपर की तरफ खिसकाते ही हो चलेंगे ऐसे यह आरा मसठो ही जरीकेặt entertain कर फिसकाते हम चाह यह आपisters जाफने हो लेकर सा लेकिए लेक approximately बार टार म मेंस नांवने हुआ से प्रैपगे हैं और दिसकाना है धिए इसमें देखिए एक बार हमने ऐसी लगाई है फिर ऐसी लगानी है इस तरीकी से हमें लगाते हुए चलना है हलका हलका हमें ऐसे उपर की तरह किसकाते हुए चलना है इस तरीकी से हमें बनाते हुए चलना है जो उमारे यह तार से निकलिव है नहीं हम बाद में हटा देंगे झालना है बित्त डिशा जी टार को खरते हम जोना है कि अग्यों कि इस तरीके से हमें लगाते हो चलना है यह हमें यहां से जो गैफ है यह खतम करना है इसका इसी तरीके से कि अगाफ है कि अगाते है कि अगान से टेक यह हमें लगाला से घड़ाओ यह जत कि इस थाफ़ी दmember EU खचाना ह। कि अब ये कि इसी तरी किसे हमने बना लिया है और जैसे हमने इसको बनाया इसी तरीके से इतना ही बड़ा हमें एक और बनाना है इसी तरीके से बनाना है थेखिए सबसे पहले से यहां Boston यह इस तरीके से हमें पूरे 6 बनाने है आप जितना इसे बड़ा बनाना चाहती है अई चे का बनाएं या आट का या बारे का वह आप के ऊपर डिपैंड करता है मैं यह इसा बनाओगी यह में इस तरह की से च बना कर कम्प्लीट करने है मुझे दिखिए सबसे पहले हमें इस तरीके से चौकोर रखने होते हैं और उसके बाद में हमें इसी तरीके से लगाते हुए चलना होता है हलका हलका इधर करते हुए बढ़ाते हुए चलेंगे इस तरीके से हलका हलका इधर किसकाते हुए इस तरीके से बनाएं देखिए इसी चीज का दिहान रखना है इसमें स्रिप एक वार हमें इस तरीके से लगाने होती है और दूसरी वार इस तरीके से झाल प्रेवार शड़िट है यह देखिए हमारा बन के कंप्लेट हो चुका है अब यह देखिए इसी तरीके से यह हमने 6 बना के तयार कर लिए हैं इनको जॉइंट करेंगे अब देखिए इस तरीके से हमें जॉइंट करने है तो नस्तों को इस तरीके से जॉइंट करेंगे इस तरीके से जॉइंट हो चुके हैं और इसी तरीके से हमें यह दूसरे बाले को भी जॉइंट करेंगे बेदे के तीनों हमने इस तरीके से जोइंट कर लिये हैं अब इनको हमें वेस बनाना है जिस पर इने हम रखेंगे अब इदे के इस तरीके से हमें हम इसका वेस बनाना है जिस पर इसे खड़ा करेंगे हॊआ है हुआ हुआ है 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 यह हमने तर्फार है सीधर सीधर बनाना है नहि crisi दिजलेंगे है है कि अब देखिए हम में तयार कर लिया है ये हमने चार इष्टिक लगाई नीचे उन्पे ट्यार गया है आप पहले देखिए हम इस यहां पर जोईंट कर लेंगे और दूसरे वाले को यहां इस तरीके से वरया आप तीसरे वाले को इन दोनों के इसटे वर्ली को आप जोईंट गडाये इसको हम इस तरीके से जॉइंट कर लेंगे अबिदे के इस तरीके से इसकी सेफ आई है और इसकी अंदर हम इनको लगा लेंगे रेकुरेट करने के लिए आप इसमें कोई भी फ्लॉवर या डॉल वगरा सजा सकते हो इसे अच्छी से सैट कर लेंगे अब देखिए हमने लगा के तियार कर लिए उसके बाद में यह हमें गोल्डन लैस लिए हमने यहां पर इस तरीके से लगाएंगे और इसे यहां इस तरीके से लिए लगाएंगे इसको में झाल झाल ले mine लेजमें तसे लेज शेए तरीके यह करें हमेशे नग लेज से ही पूरे को कि जिस तरीके से यह हमने उपर लगाया है इसी तरीके से हम यहां पर भी लगाएंगे अब देखे हमारे नगवाले लेस्ट जॉइंट होती है इसमें से हमने पीसिस कट कर लिये हैं इन पीसिस को हम इस तरीके से लगा देंगे कि इसी तरीके से लगाएंगे इसी तरीके से आप किसी फिलावर या पत्ते और अगयरा से डेकुरेट कर सकते हैं इसको हमने तरीके से किया है और यह हमने लमबी कट की है जिसको हम इसके उपर लगाएंगे इस तरीके से अब देंगे अब देखे पूरा कंप्लीट हो चुका है पनकर के किस तरीके से बनाया यह हमने आपको बता दिया है अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आए तो प्लें लाइक से इर सब्सक् करने के बाद notification bell को जरूर दबाएं ताकि हमारे नए नए वीडियो की notification आपको मिलती रहे थैंक यू